हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Coast Guard Navik Gd के रिगार्डिंग स्टेज वन सेक्शन टू के मैथ्स के चैप्टर डिफरेंशिएशन के पार्ट सेवेंथ को। ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सीरीज चल रहे हैं, तो यहाँ पे भी आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जाएंगे और जो भी यहाँ पे आपको यहाँ से कंसेप्ट को सिखाया जाएगा, जो भी फार्मूलाज आपको यहाँ पे सिखाए जाएंगे उसको आपको अच्छे तरीके से याद करना है, क्योंकि इन सभी फार्मूलाज, इन सभी क्वेश्चंस के कंसेप्ट पर आपके प्रीवियस समय में भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सो आपके आगे आने के भी पूरे चांसेस हैं। सो आपका काम क्या रहेगा, आपको सबसे पहले एक बार ट्राई करना, नहीं बनता है फिर भी सॉल्यूशंस को देखना, बन जाता है तब भी सॉल्यूशंस को देखना है, ताकि आपको यह पता चल सके कि आपके बनाए गए और हमारे बनाए गए सॉल्यूशंस में से किन का सॉल्यूशंस बेस्ट है, ताकि आप उसी सॉल्यूशंस को अपने एग्जामिनेशन के लिए यूज कर सके। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। हमने आपके लिए नया एक चैनल को बनाया है जिसमें कि हम आपको एग्जामिनेशन के स्टार्टिंग डे से ही, यानी आपके जैसे ही नोटिफिकेशन आते हैं उस समय से ही आपके लिए प्रैक्टिस सेट्स और आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, प्रैक्टिस सेट्स और साथ ही साथ आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको वहाँ पे दिए जाएंगे। सो आप उस चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, उस चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। और प्लीज़ बच्चे, आप ज़्यादा से ज़्यादा आप हमें सपोर्ट करें वहाँ पर भी, ताकि हम आपके लिए बेहतर कंटेंट उस चैनल पर आपको प्रैक्टिस सेट्स के तौर पर पढ़ा आपको दे सकें। अगर आप डेली के बेसिस पे प्रैक्टिस सेट्स लगाते हैं तो आप सोच सकते हैं कि आपका प्रिपरेशन लेवल कितना अच्छा बन जाएगा। ठीक है, तो आपका काम यही रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट दिखाएं, ताकि हम जल्दी से जल्दी कंटेंट डालना स्टार्ट कर दें। ठीक है, हमने अभी तक उस पर कंटेंट नहीं डाला है, अभी तक थर्टीन बच्चों ने उस पर ज्वाइन कर लिया है। सो आप जाकर जल्दी से ज्वाइन हो जाइए, प्लीज़ बच्चों जल्दी से जाकर ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, और बता दें इन वीडियोस के pdf के लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए जाएंगे, लिंक पर क्लिक करके सारे pdf को डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर सिंपली आप telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। telegram channel के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दिए गए हैं। आपको telegram channel पर सभी pdf के लिंक, सभी वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन और आपके एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो भी लेटेस्ट अपडेट्स आते हैं वो आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। तो चलिए अपने बढ़ते हैं वीडियो लेक्चर्स की ओर। पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देख सकते हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि d tan inverse x plus cot inverse x. ठीक है, कहा जा रहा है कि d tan inverse x plus cot inverse x का आपको वैल्यू पूछा जा रहा है। देखिए, हमने ऐसा क्वेश्चन आपको पहले ही बताया, सेम टू सेम यह क्वेश्चन नहीं था, सेम टू सेम क्वेश्चन तो हम अभी तक आपको रिपीटेशन दिए ही नहीं है। तो ये क्वेश्चन ऐसा तरीके के क्वेश्चन हमने आपको बताया था और हमने आपको वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन को बनाने का दो मेथड सिखाया था। ठीक है, देखिए अब इस वीडियोस में भी हम आपको सिखा देते हैं, लेकिन आपको हम बता दें कि प्लीज़ बच्चे सारी वीडियोस को आप देखते रहिएगा, ताकि हमारे जो भी वीडियोस होते हैं वो प्रीवियस वीडियो से क्या होते हैं, आपके अटैचमेंट होते हैं, ताकि हमें सभी वीडियोस के थ्रू जो बच्चे पुराने वीडियोस को पढ़ कर आए हैं उनसे उनको कुछ फ़ायदा होता रहे। ठीक है, इसका आंसर हम प्रीवियस वीडियो से अटैचमेंट करते चलते हैं। फिर भी आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो पहला मेथड लिखिएगा, इस पहले मेथड को बनाने का तरीका इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन एक लाइन का क्वेश्चन है, एक लाइन का बिल्कुल क्वेश्चन है, आप डायरेक्टली इसके आंसर को लिख सकते हैं। ठीक है, बिना क्वेश्चन को कलम उठाए हुए।
फिर भी हम आपको बताते हैं। देखिए देखिए पहला मेथड इसका हम बना के दिखाते हैं। देखिए d upon tan inverse x plus cot inverse x है ना, तो हम इसको लिख सकते हैं इस प्रकार से d tan inverse x plus में d of d x into cot inverse x, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स का होता है one upon one plus x square plus में कॉट इनवर्स एक्स का क्या होता है minus one upon one plus x square, ठीक है। ये से ये कट जाएगा, वैल्यू क्या हो जाएगा आपका जीरो, वैल्यू क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है। अब देखिए इसका हम दूसरा मेथड बताते हैं, इसका क्या करते हैं हम दूसरा मेथड बताते हैं। दूसरा मेथड लिखिएगा, दूसरा मेथड क्या है हमारा, मेथड लिखिएगा टू, ठीक है। मेथड नंबर टू में देखिएगा ये जो हमारा फंक्शन लिखा हुआ है d tan inverse x plus cot inverse x, यदि आपने क्या पढ़ा है, यदि आपने I T F पढ़ा है, I T F मतलब आपके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, यदि आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस को पढ़ा है तो वहाँ पे आपने सीखा होगा कि tan inverse x plus cot inverse x का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है आपका पाई बाई टू होता है। तो इसकी जगह पे क्या लिख देंगे हम, पाई बाई टू लिख देंगे। जैसे कि आपने ये भी सीखा होगा कि sine inverse x plus cos inverse x का जो वैल्यू होता है वो भी पाई बाई टू के बराबर होता है। तो यहाँ से हम इसको डायरेक्टली पाई बाई टू लिखेंगे और पाई बाई टू क्या है, एक कांस्टेंट क्वांटिटी है और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोनों कंडीशन, दोनों मेथड से हमारा आंसर जीरो आ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number D is the right answer. तो आपने अगर I T F अच्छे से सीखा होगा तो डायरेक्टली आपको पता है कि इसका वैल्यू पाई बाई टू होता है और pi by two constant quantity है और कांस्टेंट क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। तो डायरेक्टली आप आंसर डी को लगाते, इतना आप करने का जरूरत भी नहीं था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नंबर टू। नंबर टू में लिखा जा रहा है कि आपको एक्स का वैल्यू दिया जा रहा है, एक्स का वैल्यू दिया जा रहा है आपको ए टी स्क्वायर और वाई का वैल्यू क्या दिया जा रहा है आपको टू ए टी, ठीक है। तो आपको d t y by d two y by d x two का वैल्यू फाइंड करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, d y by d x निकालेंगे। क्या निकालेंगे, सबसे पहले d y by d x निकालेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या कर, कर सकते हैं हम, d two y by d x two निकाल सकते हैं, ठीक है। एक तो यह तरीका हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा क्या है, चलिए एक बार हम निकालते हैं पहले d y by d x, ठीक है। D y by d x निकालते हैं और फिर उसका क्या कर देंगे हम, दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो चलिए करते हैं। ये क्वेश्चन आपके थोड़ा सा अलग है, अभी तक जितने क्वेश्चन दिया था हमने उससे थोड़ा सा ये डिफरेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आते हैं बहुत सारे बच्चों को, थोड़ा अच्छे से इसको सीखिएगा। देखिए आपको x का वैल्यू और y का वैल्यू किसके टर्म में दिया जा रहा है, t के टर्म में दिया जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे y को t के टर्म में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो dy by D T का वैल्यू क्या हो जाएगा बताइए, तो dy by, थोड़ा मार्कर चेंज कर लेते हैं, चलिए dy by D T का वैल्यू क्या हो जाएगा आप बताइए। dy by D T का वैल्यू निकालेंगे तो टी तो टू ए एक कांस्टेंट क्वांटिटी है और टी का क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। तो सिंपल क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। D x by D T का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट है पीछे आ जाएगा, टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू टी हो जाएगा। तो इसका सिंपल हो जाएगा टू ए टी, क्या हो जाएगा टू ए टी हो जाएगा। हमें क्या निकालना है, हमें d two y by d x two निकालना है। तो हम क्या निकालेंगे, सबसे पहले d y by d x निकालेंगे। तो d y by d x निकाला हमने, यही है d y by d x ना। तो डी वाई डी एक्स कैसे निकलेगा, d y by d x निकल सकता है आपका d y by d t कर देंगे और नीचे क्या कर देंगे d x by डी टी कर देंगे, डी टी से डी टी कर जाएगा, डी वाई बाई डी हो जाएगा। हालांकि हमने ऐसा क्वेश्चन पहले भी बताया है, तो डी वाई बाई डी तो इतना तो आप निकाल ही सकते हैं ना, डी वाई बाई डी तो आपको हमने पहले भी सिखा के रखा है, तो वो तो निकल जाएगा। तो क्या हो जाएगा, d y by d t two a t, sorry two a है और d x by d t two a t है, तो टू ए से टू ए कर जाएगा, वन अपॉन टी हो जाएगा। D Y by D x का वैल्यू क्या निकल गया, डी वाई बाई डी एक्स का वैल्यू निकल गया वन अपॉन टी। हमें तो डी वाई डी एक्स का वैल्यू नहीं निकालना है ना, हमें तो निकालना है d two y by d x two, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन हमने पहले भी सिखाया है, यहाँ तक निकालना, ठीक है। ये आपका नया तरीका है, ये जो d two y by d x two निकालना है ये कुछ न्यू है। अब देखिए कैसे, हमें क्या निकालना है, d two y by d x two. अब d two y by d x two हमको को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं क्या, डी अपॉन डी एक्स और इसके अंदर d y by d x, किसी को कोई डाउट? अब देखिए d y by d x जो है, अगर आप इसको थोड़ा सा तोड़ के लिखिएगा तो simple d two y by d x two हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब देखिए डी अपॉन डी एक्स को रहने देते हैं, ठीक है, और d y by d x का वैल्यू क्या पता है हमें, पता है one upon t. D y by d x का वैल्यू क्या आता है बताइए, d y by d x का वैल्यू हमें पता है वन अपॉन टी, ठीक है, समझ रहे हैं। तो अब इसको क्या करेंगे, अब हम इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे। क्या करेंगे, अब इसको हम फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब ये कैसे डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, अब देखिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, ये जो टी का फंक्शन है और नीचे हमारा क्या है एक्स है, तो हम इसको क्या करेंगे, वन अपॉन टी को वन अपॉन टी रहने देंगे और नीचे क्या करेंगे, एक डी टी फंक्शन को इंट्रोड्यूस करेंगे और इसी डी टी फंक्शन को ऊपर भी लिख देंगे ताकि ये डी टी से डी टी कट जाएगा और नीचे क्या लिख देंगे हम डी एक्स लिख देंगे, ठीक है। ये डी टी से डी टी कट जाएगा, फिर पहले की तरह हो जाएगा। हम तो ऐसा लिख सकते हैं ना, बिल्कुल। हम ऐसा क्यों लिख रहे हैं अब ये समझिएगा, हम ऐसा इसके लिए लिख रहे हैं ताकि हमारा जो फंक्शन है ये टी का फंक्शन है और हमारा नीचे एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि टी का फंक्शन रहेगा एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ऐसा तो होगा नहीं ना। इसका आंसर हम नीचे टी को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ये आपका हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया हमारा, यह हो गया, ठीक है। चलिए ये आपको टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन टी का करने आता है, वो क्या होता है minus one upon t square होता है। ये सिंपल है, सभी को पता होगा। आप x to the power n के टर्म में डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। ये क्या है हमारा, सॉरी नीचे एक्स होगा ना, छूट गया, गलती हो गया है, नीचे एक्स होगा, ठीक है। ये क्या है हमारा d t upon d x है, क्या है d t upon d x है। D t upon d x आपको पता है, क्या पता है आपको, पता है d x upon d t, आपको d x upon d t पता है। अगर आप इसको उलट देते हैं तो d t upon d x पता चल जाएगा ना, वो क्या हो जाएगा आपका one upon two a t हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसको दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो minus one upon two a into t का cube, two a into t का क्यू हो जाएगा। ये किसका आंसर हो जाएगा बताइए, तो ये जो आंसर होगा हमारा होगा d two y by d x two का। ये d two y by d x two थोड़ा निकालना इस तरीके से थोड़ा सा टफ होता है, बच्चों को थोड़ा सा परेशानी होती है, लेकिन हमने जिस तरीके से बताया है एकदम बिल्कुल शॉर्ट तरीके में, बिल्कुल एक एक चीज़ को तोड़कर हमने बताया है। अब आपको शायद इसमें डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो समझ रहा होगा आपको एकदम पूरा, बिल्कुल एकदम दिमाग में सेट हो रहा होगा कैसे हमने बताया आपको। चलिए, तो फिर भी कोई डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपको जरूर जवाब दिया जाएगा, ठीक है। आप टेंशन नहीं लीजिए। इसको बनाइए, x to the power x का अवकलन गुना यानी डिफ्रेंशिएशन, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट निकालना है आपके एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो y इक्वल टू क्या है हमारा फंक्शन, हम मान लेंगे y इक्वल टू हमारा फंक्शन मान लेंगे x to the power x, ठीक है। क्या मान लेंगे, x to the power x मान लेंगे। दोनों साइड क्या कीजिए, लॉग ले लीजिए। तो दोनों साइड लॉग लेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, तो, तो ये आपका हो जाएगा लॉग वाई और एक्स पीछे आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका लॉग एक्स हो जाएगा, तो हो जाएगा एक्स पीछे आ जाएगा लॉग एक्स हो जाएगा। दोनों साइड अब हम क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो लॉग वाई का क्या हो जाएगा, वन अपॉन वाई हो जाएगा और वाई का क्या हो जाएगा, d y by d x हो जाएगा, इक्वल टू एक्स पीछे आ जाएगा, लॉग एक्स का हो जाएगा वन अपॉन एक्स में प्लस लॉग एक्स पीछे आ जाएगा और एक्स का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। एक्स से एक्स कट गया, इसका वैल्यू हो गया आपका d y by d x का वैल्यू क्या हो गया, इस वाई को हम इस साइड मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वाई इधर आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, वन प्लस लॉग एक्स हो जाएगा, ठीक है। डी वाई बाई डी एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, y into one plus log x. Y हमारा क्या है, वाई हमारा x to the power x है, तो हम क्या लिखेंगे, x to the power x into one plus log x, ठीक है। इसके अदर तरीके भी बनाने का, लेकिन वो हम आपको यहाँ पे नहीं सिखाएंगे क्योंकि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाइएगा, ठीक है। तो चलिए इसको रहने देते हैं इसी तरीके से सिर्फ। तो ये क्या हो जाएगा हमारा x to the power x into one plus log x, option number B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट है नंबर फोर्थ। नंबर फोर्थ में लिखा जा रहा है कि y equal to sec into tan inverse x, तो डी वाई डी एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। तो y equal to sec tan inverse x, d y d x का वैल्यू निकालने के लिए कहा जा रहा है ना, तो चलिए निकालते हैं। तो d y by d x करेंगे, ये हमारा फंक्शन और फंक्शन का क्वेश्चन है। देखिए सेक के अंदर टेन है, तो ये हमारा सेक एक्स फंक्शन है, टेन भी एक फंक्शन है। तो सेक एक्स का डिफरेंशिएशन कैसे होगा बताइए, सेक एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, sec x into tan x होता है, sec x into tan x होता है ना सेक एक्स का डिफरेंशिएशन। तो हम इतना करेंगे सबसे पहले, सेक एक्स इंटू क्या लिखेंगे, टेन एक्स लिखेंगे। तो एक बार करके देखते हैं, हम्म, एक बार रुक जाइए। देखिए यदि आप इसको डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट कीजिएगा ना sec x into tan x करके, तो थोड़ा सा आप मुश्किल में फंस जाइएगा, ठीक है, क्योंकि हमारा उस टर्म में आंसर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। देखिए डिफ्रेंशिएशन के अलग अलग आंसर आ सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि अलग अलग आंसर बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमें तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर निकालना होगा ना, तभी तो हम आंसर मैच कर पाएंगे। तो ऐसा तो दिया नहीं गया, तो हम क्या करेंगे, इसको ऑप्शन के अकॉर्डिंग लाने के लिए क्या करेंगे, ये जो हमारा टेन अंदर है इसको क्या करेंगे, हम सेक के टर्म में चेंज करेंगे। ये जो टेन इनवर्स है हमारा, इसको हम सेक इनवर्स के टर्म में चेंज करेंगे, ठीक है। कैसे चेंज करेंगे आप इसको थोड़ा सा सीखिएगा, ठीक है। तो चलिए tan इनवर्स एक्स को क्या करते हैं हम सेक इनवर्स के टर्म में चेंज करते हैं, ठीक है। तो tan इनवर्स को हम सेक इनवर्स को कैसे चेंज करेंगे, तो देखिएगा हम क्या करेंगे, हम थीटा को लेट करते हैं, लेट करते हैं कि थीटा इक्वल टू क्या है हमारा tan इनवर्स एक्स है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू हो जाएगा आपका टेन थीटा के बराबर, क्या हो जाएगा टेन थीटा के बराबर, ठीक है। देखिए अगर टेन थीटा का वैल्यू हमारा एक्स है, हम इसको एक्स अपॉन वन में लिख सकते हैं। तो कहने का मतलब कि ऊपर वाला क्या होता है परपेंडिकुलर होता है, नीचे वाला क्या होता है हमारा बेस होता है, ठीक है। क्या होता है परपेंडिकुलर होता है, नीचे वाला क्या होता है हमारा बेस होता है। टेन थीटा में यही होता है। हमें क्या निकालना है, सेक थीटा निकालना है, ठीक है। हमें सेक थीटा निकालना है, पहले सेक थीटा निकाल लेंगे, उसके बाद क्या कर देंगे इन्वर्स कर देंगे, ठीक है। तो सेक थीटा निकालना है, तो सेक थीटा कैसे निकलेगा, ये होता है आपका हाइपोटेनस अपॉन बेस, ठीक है। तो इसका अगर परपेंडिकुलर और बेस पता है तो हाइपोटेनस कैसे निकलेगा, पाइथागोरस थ्योरम से क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी one square plus x square, तो वन स्क्वायर सिंपल वन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा नहीं पड़ा है, चलिए नीचे क्या हो जाएगा, बेस, बेस का वैल्यू क्या है, वन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका सेक थीटा का वैल्यू हो जाएगा root under one plus x square upon one. हमें क्या निकालना है, सेक इनवर्स टर्म में निकालना है, तो थीटा को हम क्या करेंगे, सेक इनवर्स के टर्म में चेंज कर देंगे, दोनों साइड सेक इनवर्स ले लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका sec inverse root under one plus x square, ठीक है। नीचे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, थीटा को sec inverse root under one plus x square के टर्म में लिख दिया। हमने यदि इसको थीटा माना है तो थीटा हमारा ये भी है और थीटा हमारा क्या है, ये भी है, तो हम दोनों में किसी को भी लिख सकते हैं। तो इसको तो हमें लिखने की जरूरत ही नहीं है, क्यों, क्योंकि इसी को तो हमने इस टर्म में चेंज किया कर दिया है और फिर इसको वही लिख देंगे तो फिर क्या फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। तो इस कारण से हम नीचे वाला का यूज करेंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, sec of sec inverse root under one plus x square, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं सेक से सेक इनवर्स आपका हट जाएगा, तो क्या हो जाएगा, डी बाई डी एक्स का value, sorry d by d x नहीं, ये आपका सिंपल वाई है ना, अभी तो फंक्शन वाई है, अभी तो हमने डिफ्रेंशिएट नहीं किया है ना, तो वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, सेक से सेक हट जाएगा, तो ये हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये हमारा क्या निकल गया, वाई फंक्शन, यानी हमारा जो फंक्शन है उसको हमने छोटे के टर्म में चेंज कर लिया, यानी नए तरीके से हमने इसको लिख लिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें डी वाई डी एक्स निकालना है, तो चलिए निकाल लेंगे d y d x equal to, ठीक है। देखिए हमने आपको सिखाया है कि ये क्या, हम इसको रूट एक्स की तरह पे ट्रीट कर सकते हैं, रूट एक्स की तरह से क्या कर सकते हैं, इसको हम ट्रीट कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, one upon two root under one plus x square. फिर ये वन प्लस एक्स स्क्वायर ये भी एक फंक्शन है, तो इसको दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन का तो जीरो हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, तो एक्स सॉरी टू से टू कर जाएगा, वैल्यू हो जाएगा x upon root under one plus x square. D y d x का वैल्यू निकल चुका है, क्या है, x upon root under one plus x square. Match कीजिए option number, option number B is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। नंबर फिफ्थ में लिखा जा रहा है कि फाइव, नंबर फिफ्थ में क्या लिखा जा रहा है कि कॉस एक्स का अवकलन गुणांक साइन एक्स के रिस्पेक्ट में निकालना है। तो ऐसा क्वेश्चन हमने आपको पहले ही बताया है, ऐसा क्वेश्चन हमने आपको पहले भी बताया है, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं हम, एस इक्वल टू मानते हैं कॉस एक्स और टी इक्वल टू मानते हैं साइन एक्स, ठीक है। हम क्या करेंगे, हमें निकालना है डी कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में, डी साइन एक्स के रिस्पेक्ट में, यानी कहने का मतलब डी एस का निकालना है डी टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो हम डी एस को क्या लिख सकते हैं, D S upon D T लिख सकते हैं, और डी टी को क्या लिख सकते हैं, डी टी, ये एक्स होगा ना, D T upon D x लिख सकते हैं। क्यों, क्योंकि डी एक्स से डी एक्स कर जाएगा, D S upon D T पहले की तरह आ जाएगा। हम ऐसा कर क्यों रहे हैं कि हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें D S upon D T यानी हमें एस का एक्स के रिस्पेक्ट में फंक्शन दिया जा रहा है। हम क्या करेंगे, इस एस का जो एक्स के रिस्पेक्ट में फंक्शन है उसको हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, यानी D S upon D T कर लेंगे। तो D S upon D T करेंगे, यानी इसको हम क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो कॉस एक्स का क्या होता है, minus times of sine x हो जाता है, ठीक है। और साइन एक्स का क्या होता है आपका बताइए, माइनस टाइम्स ऑफ आपका, सॉरी प्लस टाइम्स ऑफ क्या हो जाएगा आपका कॉस एक्स हो जाता है, माइनस पीछे आ गया और ये क्या हो जाएगा आपका सिंपल टेन एक्स हो जाएगा। तो minus tan x option number D is the right answer, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था ये, ऐसा क्वेश्चन हमने आपको पहले भी बताया है।
नेक्स्ट नंबर सिक्स है। नंबर सिक्स में लिखा जा रहा है कि e to the power sine x का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स के रिस्पेक्ट में बताना है। यानी कहने का मतलब d e to the power sine x का डिफरेंशिएशन क्या करना है, डी कॉस एक्स के रिस्पेक्ट में बताना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फिर से इसको एस लेट करेंगे, इसको टी लेट करेंगे, ठीक है। तो उतना झंझट नहीं लिखना है हमें, हमें सिंपली अब समझ में आ चुका है कि हम इसको क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर देंगे, नीचे वाले को भी एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर देंगे, दोनों का डिवाइड होगा वही आंसर होगा हमारा, दोनों का डिवाइड जो होगा वही आंसर होगा हमारा। तो चलिए कर लेते हैं। E to the power sine x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, हम इसको simple e to the power x के तरह पे ट्रीट करेंगे। तो ई टू the power x का क्या होता है, e to the power x ही होता है। तो e to the power sine x का क्या हो जाएगा, e to the power sine x ही हो जाएगा। फिर साइन एक्स भी एक फंक्शन है, तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा आपका सिंपल कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। नीचे कॉस एक्स का क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स हो जाएगा। तो अब मैच कीजिएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस बाहर आ जाएगा, e to the power minus बाहर कर दिया, और cos x upon sine x का वैल्यू क्या होता है आपका टेन एक्स होता है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा टेन एक्स और e to the power sine x का e to the power sine x यहाँ पे हम इसको लिख देंगे, ठीक है। तो क्या आ जाएगा minus tan x e to the power, sorry tan नहीं हो जाएगा ना, ये माइनस कॉट हो जाएगा क्योंकि कॉस है ना ऊपर, तो माइनस कॉट एक्स और e to the power sine x, option number D is the right answer, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर कौन से, सेवन्थ की ओर। नंबर सेवन्थ में लिखा जा रहा है कि यदि एक्स, एक्स का वैल्यू दिया जा रहा है और वाई का वैल्यू दिया जा रहा है, आपसे डी वाई बाई डी एक्स का वैल्यू पूछा जा रहा है, कैसे निकालेंगे हम? तो देखिएगा, हमें पता है कि d y by d x हमें निकालना है ना, हमें पता है कि डी वाई बाई डी एक्स को हम d y by d theta भी लिख सकते हैं और d x by d theta लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो वाई फंक्शन है वो थीटा के टर्म में दिया जा रहा है और एक्स फंक्शन है वो भी थीटा के टर्म में दिया जा रहा है, यानी जब भी डिफ्रेंशिएट होगा तो थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होगा, इस कारण से हमने इसको थीटा के टर्म में लिखा। हालांकि थीटा से थीटा कट जाएगा, पहले की तरह डी वाई बाई डी एक्स हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो हम डी वाई बाई अब क्या करेंगे, वाई को थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो जब ए के साथ पीछे आ जाएगा, ए तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ए पीछे आ जाएगा, थीटा का वन हो जाएगा प्लस में साइन थीटा क्या हो जाएगा आपका कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है, कॉस थीटा हो जाएगा। फिर नीचे वन का कांस्टेंट क्या है, वन एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा, और कॉस एक्स का क्या हो जाएगा minus times of sine x, तो पहले से माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ए इंटू प्लस में साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ए से ए कट जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा वन प्लस कॉस थीटा और नीचे क्या हो जाएगा सिंपल आपका साइन थीटा। देखिए वन प्लस कॉस थीटा एक फार्मूला होता है, ये किसका फार्मूला होता है, ये फार्मूला होता है आपके two cos square theta by two का। क्या होता है किसका formula, two cos square theta by two का फार्मूला होता है। ये कहाँ से आता है, कैसे आता है, हमने आपको सारे चीज़ बताया है, प्रीवियस सारे डिफरेंशिएशन के लेक्चर्स को देखिएगा, हमने नोट नोट करके सभी चीज़ को लिखवाया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चंस के बनाते ही समय, ठीक है। इससे प्रीवियस जो भी छः, जो, जो भी आपके छः लेक्चर्स हैं उन सा, सारे छः लेक्चर्स को देखिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो वन प्लस कॉस थीटा को लिखेंगे two into cos square theta by two और साइन थीटा को क्या लिखेंगे two into sine theta by two into में क्या लिखेंगे कॉस थीटा बाई टू लिखेंगे, ठीक है। एक थीटा बाई टू से यानी स्क्वायर वाला थीटा इससे कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगा, वैल्यू हो जाएगा आपका कॉस थीटा बाई टू और नीचे हो जाएगा साइन थीटा बाई टू, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा आपका कॉट थीटा बाई टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा कॉट थीटा बाई टू हो जाएगा। मैच कीजिए cot theta by two, option number D is the right answer, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा, एट्थ है, ठीक है, क्या है नंबर एट्थ। नंबर एट्थ में पढ़िए क्या लिखा जा रहा है। यहाँ पे दिया जा रहा है कि यदि y equal to x plus e to the power x है, ठीक है, तो आपको d two x by d y two निकालना है। देखिए हर जगह आपने सीखा है, और भी अदर क्वेश्चन में आपने क्या निकाला था, d two d two y by d x two निकाला था, लेकिन यहाँ पे ये नहीं निकालना है। यहाँ पे हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है d two x by d y two. ठीक से पढ़िए क्वेश्चन को, ऊपर एक्स से नीचे वाई है, यानी क्या करना है आपको, एक्स को वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हुए निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम d y sorry d x by d y निकालेंगे, ठीक है। तो d x by d y हम सबसे पहले फाइंड करेंगे। कैसे फाइंड होगा d x upon d y, अब बताइए। हम क्या करेंगे, दोनों साइड क्या करेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, जब इसको वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, d y by d d y हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, d x upon d y हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका d e to the power x upon d y हो जाएगा, यही हो जाएगा ना। तो d y upon d y क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, d x upon d y ऐसा ही रह जाएगा, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ये आपका सबसे पहले e to the power x बाहर आ जाएगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब इसको हम एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ई टू the power x का e to the power x हो जाएगा। फिर एक्स को क्या लिखेंगे हम, d y by sorry x को क्या लिखेंगे, एक्स को लिखेंगे d x upon d y. यहाँ से d x upon d y common ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, d x upon d y common लेके इसको बाहर कर दिया हमने, और यह हो जाएगा आपका one upon one plus e to the power x हो जाएगा, ठीक है। हमें क्या निकला, हमें निकला d y by d x का value, sorry d x upon d y का वैल्यू हमें निकला, लेकिन हमें d x upon d y नहीं निकालना है। हमें क्या निकालना है, हमें तो निकालना है d two x by d y two. क्या निकालना है, d two x by d y two हमें निकालना है। कैसे निकलेगा <clears throat> देखिए, d two x by d y two निकालना है, यानी इसको हमको दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोबारा डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो d two x by d y two लिख देंगे और इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, you upon we पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो one plus e to power x का नीचे का क्या हो जाता है, स्क्वायर हो जाता है, ये one plus e to power x ऊपर लिखा जाता है और वन एक कांस्टेंट है तो इसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर माइनस का साइन देंगे, वन आपका पीछे आ जाएगा और one plus e to power x का क्या हो जाएगा आपका, ये सिंपल आपका e to the power x ही हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, minus times of e to the power x upon one plus e to the power x का होल स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा बात है कि जब आपने d x y d y निकाल लिया तो आप उसको दोबारा डिफ्रेंशिएट कीजिए, और इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, you upon we पर डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। You upon we पर डिफ्रेंशिएशन करना आपको आता है, सिंपल उसी तरीके से हमने इसको डिफ्रेंशिएट किया, नीचे का स्क्वायर कर दिया, फिर नीचे वाले को हमने हमने बगल में लिखा, फिर ऊपर वाला जो है उसका डिफ्रेंशिएशन किया तो उसका डिफ्रेंशिएशन वन है तो वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा। फिर माइनस का साइन देंगे, जो हमने ऊपर वाला है उसको बाहर निकालेंगे यानी उसको हमने पीछे लिखा, फिर नीचे वाला का हमने डिफ्रेंशिएशन किया तो इसका डिफ्रेंशिएशन वन प्लस क्या हो जाएगा, one plus e to power x का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, सीधा e to the power x हो जाएगा, क्योंकि वन इसका तो जीरो हो जाएगा, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। मैच कीजिएगा option number, option number C is the right answer, ठीक है। चलिए एक सेकेंड, कुछ गलती हो रहा है क्या, हाँ कुछ गलती हो रहा है, एक सेकंड हो जाइएगा। चलिए यहाँ पे गलती हमसे क्या हो गया, एक चीज़ उसको समझिएगा। यहाँ पे गलती हमसे यह हो गया है कि देखिए जब हम यहाँ पे d x upon d y कर रहे हैं, यानी हम एक्स को वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, और यहाँ पर हमने सिंपली क्या किया है, एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंस कर, डिफ्रेंशिएट कर दिया, लेकिन हम d x upon d y इस टर्म को हमने छोड़ दिया, d x upon d y हमने इस टर्म को छोड़ दिया। अब देखिएगा कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर ये कैसे आपने लिख दिया, फिर से एक बार बताइए। तो देखिए हम आपको बता रहे हैं कि जैसे हम डिफ्रेंशिएट करते थे, मान लेते हैं हम d y by d x differentiate करते थे, और यहाँ पे जब d two y by d x two निकलते थे तो ऐसा तो नहीं होता था, वहाँ पे नहीं होता था ना। क्यों नहीं होता था? क्योंकि वहाँ पे हमारा एक्स का ही फंक्शन होता था और उसको हम क्या करते थे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते थे, तो हमारा ये एक नया टर्म वहाँ पे नहीं मिलता था। लेकिन यहाँ पे हमारा जो फंक्शन है उसको हम क्या कर रहे हैं, वाई के टर्म में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, और ये हमारा फंक्शन कैसा है, एक्स के टर्म में है। तो सबसे पहले हम डी एक्स को यानी डी टू एक्स को हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स के टर्म में डिफ्रेंशिएट करेंगे, फिर जो हमारा एक्स है उसको हम क्या लिखेंगे, d x by d y लिखेंगे। उसको क्या लिखते हैं हम, d x by d y लिखते हैं, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या किया हमने, e to the power x को वाई के टर्म में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम e to the power x को एक्स के टर्म में डिफ्रेंशिएट करके e to the power x हमने पीछे लिख दिया, ठीक है। फिर जो हमारा एक्स होता है ये फंक्शन, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है, तो इसका फंक्शन क्या हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन, ये सिंपल आपका d x upon d y हो जाएगा। वही हमारा यहाँ पे है, ये करना छूट गया था, ठीक है। तो d x upon d y का वैल्यू अब क्या करेंगे, हम यहाँ से पुट कर देंगे, तो यहाँ से पुट करेंगे तो हमें क्या निकलेगा, d two y by sorry d two x by, बार बार वही लिखा जाता है ना, क्योंकि जनरली वही हमेशा बनाते हैं d two y by d d x two करके, इस कारण से बार बार वही लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, d two x by d y two equal to, ये आपका हो जाएगा minus e to the power x upon one plus e to the power x का होल क्यूब। अब आंसर मैच कीजिएगा, option number C is the right answer, ठीक है। समझ में आ रहा होगा हमने कैसे बताया। हमने आपको कहा कि हम सबसे पहले इसको क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो हमने इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, फिर हमारा नीचे तो वाई है ना, हमको तो वाई के टर्म में डिफ्रेंशिएट करना है, लेकिन हमने इसको क्या किया, पहले एक्स के टर्म में डिफ्रेंशिएट किया, तो एक्स के टर्म में डिफ्रेंशिएट किया तो हमारा यह आया। फिर एक्स का डिफ्रेंशिएशन करने का पड़ेगा वाई के टर्म में, तो एक्स का डिफ्रेंशिएशन वाई के टर्म में क्या हो जाएगा, d x upon d y हो जाएगा। तो यहाँ पे ये एक मल्टीपल इसके साथ रहेगा। ये मल्टीपल कब रहता है, जब हम क्या करते हैं d two y by d x, d two x by d y two निकालते हैं उस कंडीशन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर नाइन्थ। नंबर नाइन्थ में लिखा जा रहा है कॉस स्क्वायर एक्स का अवकलन गुना एक्स के रिस्पेक्ट निकालना है। हम क्या करेंगे, y इक्वल टू लेट कर लेंगे, y इक्वल टू लेट करेंगे, क्या है आपका cos square x, y equal to क्या है कॉस स्क्वायर एक्स है। हमको क्या निकालना है, d y by d x निकालना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसका हम इसको एक्स स्क्वायर के तौर पर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का टू इंटू एक्स होता है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू इंटू कॉस एक्स हो जाएगा। फिर कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है आपका minus times of sine x हो जाएगा, ठीक है। माइनस बाहर आ गया, two sine x cos x क्या होता है आपका साइन टू एक्स होता है, साइन टू एक्स होता है। तो डी वाई बाई डी एक्स का वैल्यू निकल चुका है minus times of sine two x. Answer match कीजिएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा है, C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ है, नंबर टेंथ में पढ़िए क्या लिखा जा रहा है। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि टेन एक्स का आपको सेकेंड डेरिवेटिव निकालना है आपका इसमें से दिया है ऑप्शन में से टेन एक्स का सेकेंड डेरिवेटिव कौन सा होगा। सेकेंड डेरिवेटिव मतलब जैसे हम मानते हैं y इक्वल टू क्या है हमारा टेन एक्स है, तो आपसे पूछा जा रहा है d two y by d x two, यही सेकेंड डेरिवेटिव होता है ना, यानी आपसे वाई डैश का वैल्यू, वाई डबल डैश का वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है, सॉरी जीरो नहीं है, y double dash double dash का वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले हमें d y by d x निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं d y by d x. Tan x का क्या होता है आपका सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। फिर क्या निकालना है, d two y by d x two निकालना है, तो सेक स्क्वायर एक्स हो गया ना, तो इसको हम फिर से एक्स स्क्वायर के टर्म में डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी टू पीछे आ जाएगा और सेक एक्स का यहाँ पे टू सेक एक्स लिखा जाएगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, फिर सेक एक्स का भी तो करना पड़ेगा ना, तो सेक एक्स का क्या होता है आपका sec x into tan x, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा two into sec square x into में आपका टेन एक्स। ये क्या हो जाएगा d two y by d x two का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। मैच कीजिएगा ऑप्शन, कोई मैच कर रहा है two sec square x into tan x, option number कौन सा मैच कर रहा है, डी मैच कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा option number D is the right answer, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं, इन सभी क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। शायद इस टाइप के क्वेश्चंस में अब आपको प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। डिफरेंशिएशन के हमने लगभग सत्तर, लगभग क्या हमने टोटली सत्तर क्वेश्चन अभी तक प्रैक्टिस कर लिया है और इन सत्तर क्वेश्चन को बनाने के बाद आपके डिफरेंशिएशन पे अच्छे खासे कंसेप्ट बिल्डअप हुए होंगे और लगभग सारे फार्मूलाज आपको रिवाइज हो चुके होंगे, ठीक है। और इन सभी रिलेटेड कंसेप्ट, इन सभी रिलेटेड फार्मूला से ही आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन दिए जाएंगे, सो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। सारे क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे बता दिया है और आपका अब काम यही रहेगा कि अब डिफरेंशिएशन पे आपके पास जो भी बुक्स हैं उनको बनाइए और उनमें से कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछिए या फिर टेलीग्राम चैनल पे फोटो खींचकर भेजिए। टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।